नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस टेट आ गई है ठीक है 17 मई को है अगर आप आज से भी कल्कुलेट करें तो 90 दिन से ज्यादा कुछ बचें करीब 95-96 बचें ठीक है इसमें मैं आपको दे रहा हूं 90 डेस की स्ट्रेटीजी जिसको फॉलो करके आप यूपी पीसे मे से और सब की अब देखें यह स्ट्रेटीजी में कोई ऐसी गारंटी नहीं कि बिल्कुल फुल प्रूफ है और या ऐसा कुछ है यह मैंने अपने लिसाब से दो दिन की एनलिसिस किये प्लस पुराने जितने भी पेपर से उनको एनलिसिस किया है कौन से बुक्स अच्छी होन 7774617 पर आपको मैसेज करना है सब पूरी डिटेल दे जाएगी पेमेंट आपको पहले ही करनी पड़ेगी अब देखिए इसमें मेंस के लिए एक आपको बताते रहे है कि स्पेसल फीचर क्या है हमारे ग्रूप का कि आठ जो टेस्ट होंगे वह आपको मिलेंगे सिर्फ पे कि रहा हुए कुछ वीडियो यूटूब में भी बनाऊंगा ताकि लोग बाकी लोगों के लिए भी कवर हो जाए क्योंकि भी यूप्यसी का एक्जाम भी है तो जोग्रफी का जैसे क्लास 11 और 12 वीडियो बनाना है मुझे तो वह आला यूप्यसी के लिए भी हो जाएगा आपका और यूपी पीसे इसके लिए भी हो जाएगा तो आप लोग वीडियो से फॉलो कर सकते हैं मतलब काफी कुछ फ्री रहेगा जो वीडियो रहेंगे वह हमारे यूटूब में फ्री ही रहेंगे उसके लिए कुछ वूप भी नहीं है और कुछ वॉइस समरी होंगी ल और देखेंगें ये इस्तेड़ी फॉलो कर सकते हैं देखें पहली बात तो ये कि मेंश में पेपर कसा आता है पहले तो पहले दीन होगा आपका घीईवन प्लस जीक्रूझे का दूसरे दिन क्या होगा आपका हिंदी प्लस एसे और फिर आपका होगा यह ऑप्शनल वन एक दिन में होगा दोनों पेपर और एक ऑप्शनल टू तो चार दिन का आपका प्लान होता है दस से बारा दिन का टोटल यह सेड्यूल रहता है पीपीसेस का अब देखें जी एस साले पेपर में क्या आता है जी एस में आता है आपका हिस्ट्री जोग्रफी पॉलिटी एकोनॉमी करेंट अफेर्स हिंदी और एसे ठीक है प्लस साइंस और अर्डन कल्चर और इन्वार्मेंट के कुछ कुछ चीज़ है एक चीज मैं आपको बता दे रहा हूँ जो करेंट से ना उसके लिए मेरे वीडियो जी देख लिएगा उसके लिए और कुछ करने की जरूत नहीं है पूरा करेंट अफेर्स में पूछा जाएगा तब पक्ता अभी मैंने वैसे बीडोजर सत्त्रा की जितने भी करेंट अब चालू कर दिए पांच पार्ट मैं कर भी चुका ह बता रहता है तो उस पर फोकस करेंगे हम लोग देखें जो भी एक्जाम रिलेटेट इंपॉर्टेंट चीज है ना वो मैंने उसी हिसाप से बनाई है जोग्रफी में आता है इंडियन और वर्ड पॉलिटी में सिर्फ एक ही नाम है लच्छ मिकान बस उसी को पढ़ना है उ सब्सक्राइट तो मैं करा दूँगा कोई बूक्स किया कोई मैगजीन के जरूत नहीं सब मैं करा दूँगा मेनिस से पहले व्युडियो में कर दूँगा लेटर वाले तीन वीडियो में बना चुका हूँ और मतलब लेटर वाला प्लस आपका इंदी का भी major portion मैं वीडियो में कवर कर दूँगा एसे के लिए भी मैं कुछ topics दे दूँगा याप पे वीडियो में कि कौन कौन से most important topic है और प्लस एसे लिखना कैसे होता है यह सब चीजों के लिए मैं वीडियो बना चुका हूँ आप देख लिजेगा पसंद आएगा अगर आपको तो वाले पॉइंट फॉलो कर लिजेगा साइंस के लिए क्या करना अर्टन कल्चर और इन्वार्मेंट ले सब को discuss करते हैं देखे पहली बात तो यह है कि यह मैं आपको पहली बता चुका हूँ अब इस वाले जो पेड़ ग्रूप है उसमें social work or defense का English मीडियम का जिसका है उनको भी help किया जाएगा लेकिन यह ऐसा नहीं होगा कि अगर आपने ग्रूप जोईन के और आपका यह ऑप्शनल नहीं है तो फिर मदब फीज कोई कम नहीं होगी किसी के लिए भी तो यह social work or defense complimentary है इसी में इस ग्रूप में और बाकी comprehensive पूरी strategies में हम इसमें देखिए ऐसा है कि अगर आप देखें यह टोटल मैंने बताया है कि अभी अगर आप दो चार दिन का टाइम लेके analyze करके टाइम टेबल बनाके भी 90 दिन की फॉलो कर सकते हैं आठ गंटे की होगी टेली आठ गंटे डेली पढ़ना पड़ेगा ठीक है इसमें देखि हैं क्योंकि जो इंग्लिश मीटम होते हैं उनके बहुत कम नंबर आते हैं कम से आप अगर लेटर वाला लिख लेंगे तो बीस नंबर का लेटर आ जाता है वो तो मतलब दो तीन घंटे में हो जाएगा लेटर का उसके अलावा जो प्रेसे वाला होता है वो भी बता प्लस कॉंप्रेंसिव वाला भी जो तीस तीस नंबर के आते हैं दो क्वेशन तो साथ नंबर ही हो गया और बीस नंबर हो गया जो ग्रामर वाला पार्ट है मतलब आप तीन चार दिन में करेंगे अच्छे से भी पढ़ लेंगे काफी तो इसमें आपके 90 से लिके 100 नंबर आराम से आ सकते हैं बहुत ज़्यादा मैं स्ट्रेटीजी ऐसे नहीं दे रहा हूं कि मैं बोढ़ दू कि आप 140 लेंगे वो तो बहुत ही ज़्यादा अगर कोई हिंदी में अच्छा होगा वही ला सकता है इंग्लिश मीडियम ओले लोग मैक्समम सो एक सो पांच आराम से ल नमर का होगा इसमें 90 क्यास पासी नमर मिलते हैं जादा तर लोगों के मैंने देखा है और अगर आपने चार पास दिन भी दे दिए कि जो भी इंपॉर्टन टॉपिक्स है मतलब एसे एक दो लिग के देख लिजीए का बस ठीक है एक दो लिग के आपको थोड़ा आइडिय देली दो दो ती घंटे भी इसमें देंगे तो फिर आपका आराम से हो जाएगा हलका फुल का रिवीजन आपको करना ही पड़ेगा इसमें देखे रिवीजन नहीं ध्यान रखेगा रिवीजन कम से कम हर 10 दिन में कर लिजेगा जो भी आप पढ़ें लाश्ट के 90 दिन में प्रिवीजन पर ज्यादा फूकस करें आप देखिए इसमें मैं कह रहाँ डियली आपको आड़ घंटे देने तो कैसे देने कम से कम डियर घंटा तो दिना है करेंट अपको अपको डियर गते है और वह मैं कैसे कर रहूंगा या वह मैं बता दूगा अगर फूट देपा र तो वो आप अच्छे opinion निख सकते हो उसमें और social work में भी जैसे जो paper 2 होता है वो जादा तर current affairs देज जोता है और defense में भी जो paper 2 होता है थोड़ा बहुत current affairs उसमें भी रहता है तो काफी अच्छा रहेगा अगर आप एक डिट गंटे भी तीन घंटे कम से कम आपको देने ऑप्शनल को डेली दोनों ऑप्शनल को मतलब डिट गंटे आप जरूर दीजे कम से कम एक टॉपिक आप जरूर पढ़िए और जिसको लग रहा है कि जीस थोड़ी अच्छी होगी तो ऑप्शनल पर ज्यादा फोकस करिए लेकिन कम से कम तीन जरूर दीजे उसके अलावा जो मैंने जीस की स्टडी बनाई दो धाई गंटे की डेली और उसके अलावा जो भी टाइम बचे उसमें रिवीजन करिये और प्लस ऑप्शनल को और अच्छा करिये तीन से चार निंटे आप डेली दीजे क्योंकि देखे ऑप्शनल बहुत इ हैं सिर्फ और आप्शनल अकेला है 800 तो आप्शनल आपको डेली चार घंटे देने ही पड़ेंगे बहुत बड़े मतलब वहां पर 800 में से आरा राम से टार्गेट ये रखिए कि 800 में से कम से कम 500 तो लाने ही है वहां पर टार्गेट रखिए अगर आपके जितने आजाए ज अलग तरीके से क्रियेटिवाइशन नहीं लोगे तो थोड़ा सा मुश्किल है यूपी में बहुत ट्रेलेंटेड लोग हैं एक से एक ट्रेलेंटेड हैं कई सारे लोग तो ऐसे हैं जो कहीं दिखते भी नहीं लेकिनों सिलेक्ट होके आते हैं फाइनली प्रीवेस एर अब उसके बाद देखिए ऐसा है कि अगर आप डेवाइस स्ट्रेटिजी बनाओ तो डेवाइस में मैंने आप लिखी हुए डेली आट गंटे का टार्गेट तो रखना है आप ये बुक्स कौन-कौन से पढ़ दिए हिस्ट्री के लिए बुक्स आपको देखिए लिए दोनों में आती है इंग्लिस 19 चैप्टर है उसमें 27 चैप्टर है मॉडर्ण के लिए आपको इस्पेक्ट्रा बुक पढ़नी पढ़ेगी प्लस बिपिन चंद्रा की जो संब्री है मतलब बिपिन चंद्रा की जो 12 क्लास वाली बुक है वह आप ऐसे रीडिंग माल लि कि मैंने काफी सारी वीडियो बना है उसकी पीडियाफ तो मैं पेड़ ग्रूप में दे दूंगा और प्लस इसमें जो भी जोग्राफी से रिलेटेड़ चीजे हैं वह आप यहां पर कर लिए डेवाइसी स्ट्राटिजी भी दिए जो और फिर उसके बाद पढ़ो तो दो करोगे इसे तो अच्छा रहेगा पॉलिटिक लिए सिर्फ एक की नाम है लवा कहीं जरूरती नहीं कोई भी उनसे अच्छा जो बुक है वो पूरी नौवल के फॉर्म में लिखी गई है बहुत ही शांदार बुक है कोई कंपरिजन ही नहीं हो सकता किसी भी बुक से अगर क मेरे वीडियोज भी देख लेंगे तो काफी है इसमें सब कुछ कवर करा हूंगा मैं यूपी पीसेस के में पॉइंट अभी उसे प्लस आरो के एक्जाम के लिए भी अब देखे एक बात और है कि यहां पे जो यह मैं स्टेटिकी बता रहा हूं अब यह है टोटल जीएस की स्टेटिकी यूपी पीसेस के लिए और जो अगर यूपी-पीसेस की एत्यारी कर लिए तो आरो के में से पहले पूरी खतम कर दूँ वहीं पर यूटूब में पच्छतर चैप्टर हैं दस दिन की आप इस्ट्रटी बनाके मतलब ऐसा नहीं कि दस दिन में आप नई पढ़ेंगे यह पहले से पढ़ा होना चाहिए आपने मेंस के दिन जा रहा है तो आपको पहले से तो पता ही से ऐसा है कोई भी लेकिन ऐसा गारंटी दो जिंदगी की भी नहीं होती है अगर कम से कम 500 लोगी कमेंट कर दें कि यूटूब में भी टेस्ट होना चाहिए तो मैं यह वाले सब टेस्ट जो आठ है वो मैं यूटूब में भी कर लूँगा यूटूब में महिना ज्यादा हो तो उसका रिस्पान्स नहीं होता है एक्षड़ी टेस्ट गोड़ी और काफी सारे मैं कुछ बनाता हो और उसके बाद भी व्यूज़ भी नहीं हाते हैं क्यों कि यूटूब में और कुछ तो मिलता नहीं है व्यूज़ भी नहीं है तो फिर इसलिए फिर मोटिवेशन मानो सुला मई को आप निकल जाओगे पंद्रा मई तक का प्लान लग आप और लाश्ट के तीन चार दिन पढ़डो आराम से हिंदी लास्ट के लिए चोड़ो क्योंकि हिंदी ऑसी चीज है आप अब पढ़ोगे बूल जामे फिर बात पूरा चैप्टर वाज लिखा हुआ है कि 15 तरीक आप पहला चैप्टर करिए फिर दूसरा तीसरा करिए चौता पाच्वा करिए च्छटा करिए सातों ऐसे करके आपको यह लिखा हुआ नहीं अगर आप से उपा रही है तो वीडियो देख लेना काफी हो जाएगा उतना और उसके बाद पीडियाप पढ़ लेना एंशेंट के एक से लेके 14 चैप्टर कवर करने आरस सर्मा वाली बुक से करेंट अफेर्स डेली करना डेली कैसे करना एक इंशॉर टैप आती है उस साइंस अभी नहीं पढ़ना है पहले टेस्ट के लिए साइंस में पढ़ेंगे ऑप्सिनल वन जो भी है आपका सोसल वर्क और आपका डिफेंस वह आप डेली पढ़िए पढ़ रहे हैं तो वो लोग यहां तक फॉलो करिए और यह जो ऑप्सिनल वन टू है और इसको छोड लिए इसको पेड़ वाले जो मेंबर से हैं फिर टेस्ट टू होगा आपका अधिके जिस डेट पर लिखा है कि चौबीस वर्वरी को टेस्ट होगा आपका टेस्ट टू कब होगा छे मार्च को होगा उसमें क्या आएगा पॉलिटी के यह चैप्टर साइंगे ठीक है और आ जो पीडियाफ है यह मैं शेयर करते रहा हूं टेलीग्राम में आप टेलीग्राम से च्वें कर लिजेगा टेलीग्राम से उठा लिएगा तो कि अब यह वाली पीडियाफ में यह वाली पीडियाफ का कोई वो नहीं है यह देखे नंबर हमारा यह टेलीग्राम का तो आप है डिए टेलिग्राम मैं मैं इसको शेयर कर दे रहा हूँ आट बरेट इस्टेडी फौर सिवल सर्प्सेस आप उससे कर लीजेगा और गुरूप की लिंक भी जो मतलब फ्री वाला टेलिग्राम है मारा चैनल उसमें मैं यह पेडियाप शेयर कर दे रहा हूं ठीक है लेकिन ज करेंगे इस्ट्री में फिर मॉडर्ण करेंगे लास्ट में को कि मॉडर्ण सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितना एक्जाम में उसकी जरूरत है उसी इसाब से होए दोनों टेस्ट के तो मैं देखूंगा अगर कमसें पंद्रह जार की दूस हो गए तो टेस्ट ले लिया जाएगा आगे पूरे उन्हें तो फिर पेड़ में तो हो गई बीट बीट में देखें पॉलिटी मैं बता रहा हूं आपको पॉलिटी में से पहले मैं लगभग प मैं पहले बोल दिया आप से कुछ और नहीं पढ़ना है सब करा दो जाने हिस्ट्री की बात रही हिस्ट्री थोड़ी टफ सी है और मैं कोशिच करूंगा कि मैं वाइस समरी कम सकम पेड़ ग्रूप में कुछ-कुछ टॉपिक्स की देदो जो काफी इंपोर्टेंट है वरना आप बनाए आप अपने इसाब से फ्लेक्सिबल करके तोड़ मरोड के क्योंकि आप अपने आपको बेस्ट चज़ कर सकते हैं कि आपके पास कितना टाइम है कुछ वर्किंग लोग भी होंगे उनको भी डेली फॉलो करना पड़ेगा तो वो लोग अगर डेली वाले नहीं तो संडे सट्रेडे को अपना लगाई है कही न कहीं से तो मैंने जापी को करना पड़ेगा वो ठीक है और प्लस जैसे माल यह कोई बीच में ऐसा कुछ टॉपिक आया कि आप एकदम फस्द्द हैं तो मैं उसको वाइस समरी दे दूँगा आपको ग्रुप में ठीक है लेकि लुक से भी ना पढ़नी पड़े इस लेवल पर करा दूँगा जोग्रफी पूरी तेन तक मैं वैसे ही करा चुका हूँ 11-12 बची बस 11-12 हला कि काफी कटी ने वही वाली बची है और मैंने बोला करेंट अफिर्स यह तीन चीज में करा दूँगा हिंदी भी पूरी करा दूँगा मैं और बाकी रिस्पॉंस को पर डिपेंट करेंगा और प्लस जीएस से और भी बहुत सारे टॉपिक्स हो जाएंगे इसमें ऑप्शनल के लिए भी मैं फ्री में क्या करूंगा कि देखूंगा अगर डिफेंस का और सोसल वर का मैं कुछ वीडियो जरूर डा करेंगा जो भी इंपॉर्टेंट एक्जाम के लिए ठीक है और प्लस पेड़ वाले ग्रूप में यह है कि जैसे आरो का जो एक्जाम है उसमें भी उनको फायदाव मिलेगा क्योंकि आरो का एक्जाम अगर आप त्यारी कर रहे हैं और अपने यूपी पीसे जो मेरा इप्ल सफिशेंट है बहुत ज़्यादा सफिशेंट है और पेड़ वालों के और क्या होगा वाइस सम्रीज होंगे और पूरा इंपॉर्टेंट वाला और आपको टोटल पीडियाप्स प्लस मैं बीच बीच में जैसे कुछ एकर इंडी मुजला आपका डाउट है तो आप मुझस फॉलो तो फिर मैं उस इसाब से देखँ हो कि कितने लोग आप यहां पर उपी पीसेस मेंज के लिए फॉलो कर रहे हैं और प्लस और इघ्जाम के लिए अगर अच्छा खासा फॉलोले शिप रही है यहां पे मतलब अच्छा खासा आपनों फॉलो किया तो फिर मैं कोशिच करूँगा कि ज्यादा तर जीएस की चीजें और प्लस पूरे टेस्ट यहीं पर करा दो तैंक यू फॉर लिस्टिंग प्रीज तो लाइक अचेर और देखें यह मैंने बता दिया आपको यह हमारा वाटसेप ग सब्सक्राइब करने के लिए और अगर आप आरो के लिए कर रहा है तो फिर बताइए थैंक फॉल लिस्टिंग ठीक है